हलो फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में मैं आपको यह पताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Motorola G42 Android मुवाइल फोन में आप जो है अपना लॉक स्क्रीन नोटिफिकेशन सैटिंग को डिशेबल कैसे कर सकते हैं और यह सैटिंग जो है डिशेबल करने के बाद किस तरीके से काम करेगी आज की इस वीडियो में आपको पूरी जांकारी देने वाला हूँ तो चलिए यहाँ पर जो हम वीडियो को start कर लेते हैं सबसे पहले तो आपको अपने phone में setting page open कर लेना है setting page open कर लेंगे तो यहाँ पर आपको display का यह option मिल जागा display पे आपको इसे select कर लेना है इसके बाद आपको अगले page में display के इस page में आपको नीचे की side आना है और यहाँ पर आपको lock screen display का यह option मिल जागा इसे आपको select कर लेना है फिर इसके बाद आपको lock screen display के इस page में lock screen का यह option मिलेगा इसे आपको select कर लेना है अब यहाँ पर lock screen का यह छोटा सा page open होगा यहाँ पर आपका पहले से tick mark लगा हुआ होगा यह आप देख सकते हैं मेरा भी tick mark लगा हुआ है यहाँ पर इसके सामने option है कि show all notification content इस option के सामने आपका tick mark पहले से लगा हुआ होगा ठीक है इसके बाद आपको करना क्या है इस setting को disable करने के लिए आपको जो है यह तीसरा option है don't show notification at all इसके सामने वाले circle पर आपको तीसरे option पर कैसे करती है मैं आपको यह बता देता हूँ तो जब आप अपना mobile phone को screen lock कर देंगे ठीक है तो screen lock mode पे जब आपका यह phone होगा तो यहाँ आप राप देख सकते हैं मेरा यह lock screen mode पर है मेरा यह मेरी यह lock है और यह lock screen यहाँ पर जो है lock screen पर कोई भी notification आपका receive होगा आपके mobile phone प पर कोई भी नोटिफिकेशन दिखाई नहीं देगा ठीक है चाहिए वो किसी भी एप्लिकेशन का नोटिफिकेशन हो ठीक है अब मैं आपको इस सेटिंग को शॉटकट तरीके से ढूंडने का एक तरीका बता देता हूं आपको सेटिंग पेज ओपन करना है और सबसे उपर आ आपको डिस्प्रेंट कर देना है लांगर इसक्रीप डिस्प्ले को इसे और यहांपर उप्शनangen हो जाएगा इसे आपको जह सेलेक्ट ले ना है इससे होगा क्या किकी आपका मोभील फोन आपको शॉटकर त्रीके से इस सेंटिंग पेज में लेकर आ जाता है ठीक है यह श